Hello friends, welcome to my YouTube channel SSC exam preparation. मैं हूं Archita Nayan और आपके सामने फिर से हाजिर हो चुकी हूं reasoning के क्वेश्चंस के साथ। इसके पहले भी हमने analogy and similarity के क्वेश्चंस देखे थे, उसका लिंक आपको नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां पे से जाकर जरूर से ज़रूर उसे भी देख लेना। उसके आगे हम इसके सारे क्वेश्चंस देख रहे हैं। ये बिल्कुल सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के होंगे ताकि आपको पता चल सके कि किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जैसा कि हमने बोला पंद्रह क्वेश्चंस हमने पहले करवा के रखे हैं, अब फिर से पंद्रह क्वेश्चंस की यहाँ पे बारी है जो कि हम यहाँ पे आपके लिए करवा रहे हैं। तो ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो जैसा कि आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा होगा, कह रहे हैं twenty four ratio sixty proportional one twenty ratio what. अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखे बिकॉज वहाँ पे हमने इसके मेथड अच्छे तरीके से बताया था, तो आप प्रीवियस वीडियो देख लेना। अब जैसा कि हम इसमें देख रहे हैं ट्वेंटी फोर का रिलेशनशिप है सिक्सटी से, तो वन ट्वेंटी का किससे होगा ये हमसे पूछ रहा है। तो इसे बनाने के लिए हमें यहाँ पे करना क्या होगा, हम अगर देखें दो चीजों की बात किया, ट्वेंटी फोर एंड सिक्सटी के बीच बोला हुआ कि रिलेशनशिप है, तो इन दोनों के रिलेशनशिप क्या क्या हो सकते हैं। एक तो हम डिफरेंस चेक कर सकते थे, तो सिक्सटी में से ट्वेंटी फोर आप माइनस करके देखोगे तो छः चार दस तीन दो पाँच एक छः यानी छत्तीस का डिफरेंस। एक सौ बीस में छत्तीस को ऐड करेंगे तो एक सौ छप्पन होगा, जो कि यहाँ पे फॉलो नहीं कर रहा है। दूसरे यहाँ पे अगर हम देखें तो इसे हम कर सकते हैं twenty four multiply by five divided by two. इसलिए मैं आपको बोलती हूँ आप पूरे वीडियोस देख लो, क्योंकि सभी में अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस होंगे और एग्जाम में कब किस टाइप के क्वेश्चंस पूछ रहे ये आपको पता करना मुश्किल है। किसी में डिवाइड, किसी में मल्टीप्लाई, किसी में स्क्वायर, क्यूब, कुछ भी होता है। तो ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई बाई फाइव यहाँ पे हमने किया और उसके बाद टू से डिवाइड कर लिया, तो ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई बाई फाइव आपका होता है one twenty, one twenty divided by two किया तो कितना हो गया, तो सिक्सटी। नेक्स्ट इसी रूल को अगर हम फॉलो करें तो वन ट्वेंटी है। वन ट्वेंटी को हम करेंगे फाइव से मल्टीप्लाई, डिवाइड करेंगे टू से। अब अगर हम इसे करें तो ये हमारा सिक्सटी टाइम्स चला गया, तो आंसर आ गया आपका थ्री हंड्रेड, ऑप्शन नंबर थ्री। तो ये आपने देखा कितने इजी तरीके से हुआ। लेकिन आपको एक चीज यहाँ पे मैं आपको बता दूं, analogy and similarity के क्वेश्चंस दो तरीके से बनते हैं। एक तो हमने आपको ये तरीका बताया, दूसरे क्या होते हैं उसमें भी आप देखोगे यहाँ पे सेम ही आंसर आएगा। दूसरे में हमें क्या होता है कि कभी-कभी हमें इन दोनों का रिलेशनशिप ढूंढना काफी मुश्किल होता है। जैसा कि इस क्वेश्चंस में आपको यहाँ पे इसके रिलेशनशिप ढूंढना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रहा था, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इन दोनों के रिलेशनशिप ढूंढ लेंगे। तो 24 मल्टीप्लाई बाय 5 कितना हो गया, तो 120। अब हम नेक्स्ट कर लेंगे 60 मल्टीप्लाई बाय 5 तो 300। आपने देखा दोनों मेथड से सेम ही आंसर आने हैं, तो दोनों मेथड आपको पता होना चाहिए ताकि अगर कभी आपको इन दोनों का रिलेशनशिप, जैसे कि इसमें फाइव बाई टू करने में कभी-कभी एट अ टाइम आपके एग्जाम में माइंड नहीं काम करेगा, तो ये हमने नेक्स्ट रिलेशनशिप डाल के आसानी से इसके क्वेश्चंस बना दिए। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। जल्दी से जल्दी आपके इसके आंसर्स हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करो ताकि हमें पता चल सके कि आप हमारे वीडियोस रेगुलर देख रहे हो और आपको यह वीडियोस पसंद भी आ रही है, आप अच्छे तरीके से समझ भी रहे हो। आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है यहाँ पे, कह रहे हैं nineteen ratio thirty seven proportional twenty six ratio what. Nineteen का रिलेशनशिप है थर्टी सेवन से, तो ट्वेंटी सिक्स का किससे होगा? जल्दी से जल्दी आप इसके आंसर्स हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। आई होप आपने आंसर्स दे दिए होंगे। तो चलिए देखते हैं हम यहाँ पे करेंगे क्या। सबसे पहले हमें 19 एंड 37 में रिलेशनशिप ढूंढने होंगे। तो हम सबसे पहले इसे ही ढूंढने की अगर कोशिश करते हैं तो हमने यहाँ पे देखा 19 एंड 37 में कितने का डिफरेंस है, तो 18 का डिफरेंस है। 19 प्लस 18 होता है 37। अब 26, 26 प्लस आप 18 करके देखोगे तो आठ छः चौदह, दो एक तीन एक चार चौवालीस आता है, जो कि आपके आंसर में नहीं है। यानी कि इसमें थोड़ा सा दूसरा रिलेशनशिप लगेगा, थोड़ा सा दूसरा कॉन्सेप्ट लगेगा। तो चलिए देखते हैं इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट लगने वाला है। तो यहाँ पे हमने देखा 19 से एक कम है 18 और उसे ऐड कर दिया गया है। तो 26 से एक कम कितना होता है, तो 25। 25 को हम ऐड कर देंगे तो छः पाँच ग्यारह, दो दो चार एक पाँच हमारा आ गया, यानी 51 ऑप्शन नंबर 2। आपने देखा कितनी आसानी से ये हो गया। इसका अगला मेथड आपका यहाँ पे क्या होने वाला है वह भी हम आपको बता देते हैं। कई स्टूडेंट्स इसे इस तरीके से समझेंगे, कई को इसमें दूसरा मेथड लगा होगा, वो क्या कि हम इसे कह सकते हैं 19 मल्टीप्लाई बाई 2 माइनस 1, 38 माइनस 1 यानी कि 37। नेक्स्ट हम कर लेंगे 26 मल्टीप्लाई बाई 2 माइनस 1 यानी 52 माइनस 1 तो 51 हो गया आपका। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और हमने इस तरीके के क्वेश्चन आपको इसके पहले वाले यानी इसके पार्ट वन के वीडियो में बताया था। तो चलिए देखते हैं जल्दी से जल्दी। सबसे पहले तो आप इसके आंसर्स हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। आपका क्वेश्चन है seven ratio fifty proportional eleven ratio what, यानी कि सेवन का रिलेशनशिप है किससे, तो फिफ्टी से, तो अलेवन का किससे होगा रिलेशनशिप ये आपसे पूछ रहा है। जल्दी से जल्दी आंसर्स कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। चार ऑप्शंस है, 100, 120, 128 या 122। आई होप आपने आंसर्स कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिए होंगे, क्योंकि reasoning के क्वेश्चंस के लिए ज़्यादा टाइम देने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। आप इसी के टाइम को बचा के मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस में एग्जाम में लगा सकते हो। तो चलिए देखते हैं, कह रहा है सेवन का रिलेशनशिप किससे है, तो फिफ्टी से है। कैसे होगा, हम कह सकते हैं सेवन एंड फिफ्टी के रिलेशनशिप में कि सेवन का स्क्वायर होता है क्या, तो फोर्टी नाइन, सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन और अगर फोर्टी नाइन में हम वन ऐड करते हैं तो फिफ्टी आ जाता है।
यानी कि इसमें यही रिलेशनशिप होंगे। हम सबसे पहले इस रिलेशनशिप को करके देख लेते हैं, अगर ये फॉलो नहीं होगा तो हम दूसरे रिलेशनशिप यहाँ पे लगाएंगे, जो कि है 11। 11 का स्क्वायर कितना होता है तो 121। अब जैसा कि हमने 7 का स्क्वायर में 1 ऐड किया था तो 11 के स्क्वायर में भी हमें 1 ऐड करने होंगे। तो 11 का स्क्वायर है 121 प्लस हमने ऐड कर दिया 1, तो ये हमारा हो गया 122, ऑप्शन नंबर 4। तो आपको जैसा कि याद होगा हमने पहले भी बताया था कि आपको स्क्वायर्स के आसपास के number at a time mind में ध्यान में हो जाना चाहिए कि अगर 50 रखा है तो 7 का स्क्वायर प्लस 1 होगा, 122 रखा है तो 11 का स्क्वायर प्लस 1 होगा। अगर आप ये सारी चीज़ एट अ टाइम माइंड में ले आते हो तो आपको एग्जाम में कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके अलावा अगर आपको वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, कोई भी क्वेश्चन में समझ में नहीं आ रहा है, या फिर आपको कोई सजेशंस देने हो, कोई भी कंप्लेंट हो हमारे चैनल को लेके, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, वहाँ पे मैसेज करो कि आपको ये प्रॉब्लम है, हम पर्सनली उसे आपको मैसेज कर देंगे वहाँ पे। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा और इसके आंसर हमें आप सभी से चाहिए, बिकॉज हमने इसके पहले के वीडियो में इस चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया था, तो इसके आंसर तो आप लोगों को देना ही देना है। तो चलिए देखते हैं। कह रहा है 7584 का रिलेशनशिप है 5362 से, तो आप बताओ 4673 का किससे रिलेशनशिप होगा। चार ऑप्शंस हैं आपके पास, जल्दी जल्दी आप आंसर्स कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। इसके अलावा अगर आप भी अभी शुरुआत कर रहे हैं SSC की तैयारी करना, आपको इसके सिलेबस के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए, कौन सी बुक्स पढ़नी है, यह भी अगर आपको नहीं पता है या फिर आप पता करना चाहते हो कि हमें कैसे इसकी तैयारी करना है, कैसा इसका सिलेबस होता है, किस तरीके से एग्जाम्स होते हैं, कितने सारे एग्जाम्स होते हैं, तो उन सभी चीज़ के डिटेल के लिए हमने आपको अलग से वीडियो बना कर रखा है। उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां पे से जाके इसकी फुल डिटेल ले सकते हो कि कैसे आपको SSC की तैयारी करनी है, उसमें किस किस तरीके के प्रॉब्लम्स होते हैं, किस किस टॉपिक से क्वेश्चंस आते हैं, इन सभी चीज़ों को आपको वहां पे बिल्कुल डिटेल मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को। कह रहे 7584 का रिलेशनशिप है किससे, तो 5362 से। तो इसका रिलेशनशिप 5362 से कैसे होगा यह हमें यहाँ पे जानना है। तो अगर आप देखो 7584 और नीचे है 5362, आप देख रहे हो सीधे सभी में दो दो घट रहा है, यानी कि हम कह सकते हैं 2 2 2 2 का यहाँ पे डिफरेंस है, 4 2 का डिफरेंस है। उसके बाद आपको पता चल गया कि इसमें किस चीज़ का डिफरेंस है। इसके पहले के हमने क्वेश्चंस में बताया था 1 1 1 का डिफरेंस के बारे में प्रीवियस वीडियो में, और इसमें 2 2 2 का डिफरेंस, और ये दोनों क्वेश्चंस जो है प्रीवियस एग्जाम में पूछे हुए हैं। इस कारण हम आपको बोलते हैं कि प्रीवियस आप हमारे जो भी वीडियोस हम आपको दे रहे हैं वो सभी आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा रिपीट करते हैं। तो चलिए देखते हैं फोर सिक्स सेवन थ्री का किससे रिलेशनशिप होगा। तो फोर में टू कम किया तो टू, टू हमारे सारे ऑप्शंस में है। सिक्स में टू को कम करेंगे तो फोर, तो इससे हमारा ये ऑप्शन कैंसिल हो गया और ये ऑप्शन कैंसिल हो गया। सेवन में हम टू को कम करेंगे तो हमारे पास होगा क्या, तो फाइव। इससे हमारे पास बस एक ऑप्शन बच चुका है। थ्री में भी टू को कम करेंगे तो one, two four five one option number two. तो आपने देखा कितनी आसानी से ये क्वेश्चंस बन गए और स्टूडेंट्स कभी-कभी एग्जाम में इतने इजी क्वेश्चन से छोड़ देते हैं, इसलिए प्रैक्टिस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। आप किसी और भी बुक से यहाँ पे प्रैक्टिस करो और जो भी क्वेश्चंस में प्रॉब्लम होते हैं इस टॉपिक्स को लेकर वो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो या फिर हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दो, हम उसके भी आपको आंसर्स बता देंगे कि वो किस तरीके से उसमें क्या क्या किया गया। तो यह आया। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहा है कि फाइव का रिलेशनशिप है किससे, थर्टी सिक्स से। तो आप बताओ सिक्स का रिलेशनशिप किससे होगा। जल्दी से जल्दी इसके आंसर्स भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। आई होप आपने आंसर्स कर दिए होंगे। तो चलिए देखते हैं, और जिन लोगों ने आंसर नहीं किया वीडियो को पॉज करके आंसर जरूर दो हमें। तो चलिए देखते हैं, कह रहे हैं फाइव का रिलेशनशिप है थर्टी सिक्स से, कैसे है? तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आया सात पचे पैंतीस एक छत्तीस, तो छह पचे तीस एक इकतीस, जो कि ऑप्शन में नहीं है। दूसरा हमारे पास दिमाग में आया छह पचे तीस छह छत्तीस, तो यहाँ पे हम करेंगे इस चीज को, तो छह पचे तीस और यहाँ पे हमारा हो जाएगा छह छह छत्तीस, छत्तीस छह बयालीस, यह भी ऑप्शन में नहीं है। तो यहाँ पे आपके रूल क्या लग रहे हैं, तो हमने बोला सबसे पहले आप स्क्वायर्स पे ध्यान दो कि अगर कोई भी चीज किसी चीज का स्क्वायर हो रहा है तो सबसे पहले हमें स्क्वायर वाले दिमाग में लाने होंगे। तो थर्टी सिक्स किसका स्क्वायर है, तो सिक्स का, किसका, तो फाइव प्लस वन का, फाइव प्लस वन का स्क्वायर है थर्टी सिक्स। तो नेक्स्ट क्या होना चाहिए, तो सिक्स प्लस वन का स्क्वायर यानी कि सेवन का स्क्वायर, जो कि आपका हो गया फोर्टी नाइन, ऑप्शन नंबर टू। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहा है कि 182 का रिलेशनशिप किससे होगा अगर 210 का 380 से हो। तो सबसे पहले हम देखेंगे 210 का 380 से कैसे रिलेशनशिप है। ये क्वेश्चन आपको थोड़ा सा अलग स्टाइल का दिया है, तो चलिए देख लेते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। कह रहा है 210, 210 एंड 380 में रिलेशनशिप है, वो कैसे रिलेशनशिप है, तो हम 210 को लिख सकते हैं क्या, तो 15 का होल स्क्वायर माइनस 15, 225 माइनस यहाँ पे 15 आपका 210 दे दिया। अब 380 की यहाँ पे बात करें तो वह क्या होता है, तो इसे हम कह सकते हैं ट्वेंटी का स्क्वायर माइनस ट्वेंटी आपका थ्री एटी होता है। यानी हम देख रहे हैं कि कितने की डिफरेंस है, तो फाइव की डिफरेंस है और होल स्क्वायर माइनस वही नंबर कर दिया है। तो नेक्स्ट में हम इसी चीज को यहाँ पे कर देंगे, आपका आंसर तुरंत रेडी होने वाला है। चलिए देखते हैं। कह रहा है 182 के बारे में, तो यह क्या हो सकता है? अगर हम इसे ध्यान से देखें तो इसे हम कह सकते हैं 14 का होल स्क्वायर माइनस 14, 14 का होल स्क्वायर मतलब 196, 196 माइनस 14 किया तो 182 हो गया। नेक्स्ट इसी चीज को अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें इसमें 5 को ऐड करना होगा। 5 को ऐड किया तो 19 हो गया। अब हम करेंगे 19 का होल स्क्वायर माइनस 19। 19 का होल स्क्वायर आप सभी को पता होगा कि कितना होता है, तो हमने किया 19 का होल स्क्वायर माइनस 19, तो ये हमारा बन के तैयार हो गया 342, ऑप्शन नंबर 1। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहा है कि 16 का रिलेशनशिप है 56 से, तो 32 का किससे होगा? या आप हमें बताओ कि अगर 16 का रिलेशनशिप 56 से है तो 32 का किससे होगा? हम अगर सबसे पहले देखते हैं तो हम देख रहे हैं 40 का डिफरेंस है, तो 32 प्लस 40 करते हैं तो 72 होता है, जो कि आपके ऑप्शन में नहीं है। तो हम नेक्स्ट क्या यहाँ पे वे अपना रहे हैं, 16, 16 एंड 56 में एक चीज कॉमन है, वो क्या है तो 8। 16 को हम कह सकते हैं 2 मल्टीप्लाई बाई 8, जबकि 56 को कह सकते हैं 7 मल्टीप्लाई बाई 8। अब इसी रूल को अगर हम यहाँ पे फॉलो करना चाहें जो कि 32 है, तो 32 को आप कह सकते हो क्या, तो 2 मल्टीप्लाई बाई 16। अब इसे हम कह सकते हैं नेक्स्ट हमारा क्या होना चाहिए, तो 7 मल्टीप्लाई बाई 16 यानी 112, ऑप्शन नंबर 2। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहा है कि 45 रेशियो 36 प्रोपोर्शनल 63 रेशियो व्हाट। 45 का रिलेशनशिप है 36 से, तो आप हमें बताओ 63 का रिलेशनशिप किससे होगा, 71, 54, 61, 64। तो जल्दी से जल्दी इसके आंसर्स आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। इसके साथ साथ बहुत सारे लोग हमें बोलते हैं कि उनके पास नोटिफिकेशंस नहीं पहुंच पाती है, तो आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन दिखता है उससे आप क्लिक करके जो ऑल आता है उस पर अगर आप क्लिक कर देते हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएंगे। अदरवाइज आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दो, वहाँ पे आपको लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स भी मिल जाएगी, ताकि आपको पता चल जाएगा कि हमारा नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ का आने वाला है। तो चलिए देखते हैं।
कह रहा है 45 का रिलेशनशिप 36 से है, तो आप हमें बताओ 63 का रिलेशनशिप किससे होगा। तो हम अगर देखें 45 एंड 36 में 9 का डिफरेंस है, इसमें कितने का डिफरेंस है तो 9 का है। तो आप बताओ 63 में 9 घटेगा तो कितना हो जाएगा, तो 54, ऑप्शन नंबर 2। आपने देखा ये क्वेश्चन कितने इजी वे में आसानी से बन गया, बट एग्जाम में हमें एट ए टाइम दिमाग नहीं लग पाता है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहा है कि 42 का रिलेशनशिप है 56 से, तो 110 का रिलेशनशिप किससे होगा यह आप हमें बताओ। चार ऑप्शन है आपके पास, 132, 136, 140 या 18। तो जल्दी से जल्दी आप हमें आंसर्स कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। तो चलिए देखते हैं, अगर हमसे बात कर रहा है 42 एंड 56 की रिलेशनशिप की, तो वह रिलेशनशिप क्या होने वाली है। 42 इसे आप कह सकते हो 14 मल्टीप्लाई बाई 3 कह सकते हैं हम, जबकि 56 की अगर हम बात करते हैं तो 56 को हम कह सकते हैं 14 मल्टीप्लाई बाई 4। अब अगर हम नेक्स्ट चीज की बात करें, आपको इस तरीके के क्वेश्चन हमेशा होते हैं, कॉमन आपको लेके देखना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो अगर हम बात करते हैं 110 की, तो इसे हम कह सकते हैं 22 मल्टीप्लाई बाई 5। तो नेक्स्ट होना चाहिए हमारा क्या, तो 22 मल्टीप्लाई बाई 6 यानी 132, जो कि ऑप्शन नंबर 1 में है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहा है five ratio one hundred comma four ratio sixty four proportional four ratio eighty comma three ratio what. थोड़ा सा आपको इसमें क्वेश्चन बड़ा कर दिया है और कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले हमें देखना होगा 5 एंड 100 का रिलेशनशिप, जो कि 4 एंड 80 में भी काम कर जाए। तो यह रिलेशनशिप की अगर हम बात करते हैं तो 5 मल्टीप्लाई बाय 20 इक्वल टू 100। इसमें अगर देखें तो यहाँ भी वही चीज है, 4 मल्टीप्लाई बाय 20 इक्वल टू 80। अब हम इसी चीज को यहाँ पर देखेंगे 4 एंड 64 में क्या रिलेशनशिप होगा, तो 4 एंड 64 में 4 मल्टीप्लाई बाय 16 इक्वल टू 64, तो नेक्स्ट चला जाना चाहिए 3 मल्टीप्लाई बाय 16 यानी 48 पे ऑप्शन नंबर 3। तो इस तरीके के क्वेश्चंस भी कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। हमने क्या देखा कि 5 एंड 100 में और 4 एंड 80 में एक ही रिलेशनशिप लगना चाहिए, तो वो 20 का मल्टीप्लिकेशन लग गया। तो अगर यहाँ ट्वे-, यहाँ 20 का मल्टीप्लिकेशन वाला हुआ तो नेक्स्ट भी मल्टीप्लिकेशन वाला ही होना चाहिए था। तो 4 multiply by 16 equal to 64 and 3 multiply by 16 equal to 48। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा और ये बिल्कुल क्वेश्चन नंबर नाइन के तरह का ही है। तो इसके आंसर्स आप हमें जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो। कह रहा है कि 42 का रिलेशनशिप है 56 से, तो 132 का किससे होगा? चार ऑप्शंस हैं, 156, 145, 110 या 240। जल्दी से जल्दी इसके आंसर्स हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, बिकॉज जैसा कि हमने आपको बोला ये बिल्कुल क्वेश्चन नंबर नाइन के टाइप का है। आई होप आपने आंसर्स कर दिए होंगे। तो चलिए देखते हैं। कह रहा है 42 एंड 56 में रिलेशनशिप, हम कह सकते हैं इसे क्या, तो 3 मल्टीप्लाई बाय 14 इक्वल टू 42, जबकि 4 मल्टीप्लाई बाय 14 इक्वल टू 56। नेक्स्ट इसी चीज को हम लगाएंगे 132, 132 को आप पहले 3 से डिवाइड करके देखो तो 44 टाइम्स जाता है, तो 3 मल्टीप्लाई बाई हमारा कितना हो गया, तो 44 इक्वल टू 132। अब हम क्या करेंगे, 4 मल्टीप्लाई बाई 44 करेंगे, जैसे कि यहाँ पे रिलेशनशिप लगा है, 3 से एक बार मल्टीप्लाई किया, एक बार 4 से, तो 3 से हमने मल्टीप्लाई करके देख लिया, आप 4 से करेंगे तो चार चौके सोलह, यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा हमारा कितना, तो चार चौके सोलह और चार चौके सोलह एक सत्रह, तो एक सौ छिहत्तर हो गया यहाँ पे, जो कि आपको यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है, यहाँ पे थोड़ा सा मिस हो गया ऑप्शन आपका एक सौ छिहत्तर होगा, ऑप्शन नंबर वन में चला गया। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहा है eleven ratio one twenty ratio one twenty one ten proportional fifteen ratio two twenty five ratio two ten proportional what, यानी eleven one twenty and one ten में जो रिलेशनशिप है वही रिलेशनशिप है fifteen twenty five and two hundred ten में, और यही रिलेशनशिप हमें आगे ऑप्शंस में से चेकआउट करने हैं। तो सबसे पहली बात यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे आपका 11 एंड 121 है, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो 11 का स्क्वायर होता है कितना, तो 121। अब आप यहाँ पे देखो तो 15 का स्क्वायर कितना होता है, तो 225, यानी कि जो भी होगा बीच वाला स्क्वायर होना ही चाहिए। नाइन रेश नाइन का स्क्वायर 81 होता है, 19 का स्क्वायर 361 होता है, बट 17 वाला नहीं गलत हो गया, 16 वाला गलत हो गया। अब इसके बाद देखो 120 एंड 120, 121 एंड 110 को, तो 121 माइनस 11 होता है 110, जबकि 225 माइनस 15 होता है 210। तो नेक्स्ट इस चीज को देखेंगे तो 81 माइनस 9 करेंगे तो यह 70 नहीं होता है, जबकि 361 माइनस 19 करेंगे तो 342 होता है, यानी ऑप्शन नंबर 2। इस तरीके के भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए मैं आपको बोलती हूँ सारे क्वेश्चंस आपको देखना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा और ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इजी है, आप सभी को इसके आंसर पता होना चाहिए। जैसा कि आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा होगा, कह रहा है कि 122 एंड 145 में रिलेशनशिप है और वही रिलेशनशिप हमें 226 एंड नेक्स्ट में लगाने हैं। चार ऑप्शंस आपका यहाँ पे दे के रखा है, तो जल्दी से जल्दी इसके आंसर्स आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो। और अगर वीडियो अच्छी लग रही है, आप चाहते हो कि हम इसी तरीके के और भी वीडियोस लाएं, तो जितने लोग देख रहे हो एक लाइक जरूर दे दो ताकि हमें पता चल सके कि आपको वीडियो पसंद आ रही है। और हमें कमेंट बॉक्स में इस चीज़ को बता दो कि आपको इसी तरीके के और भी नेक्स्ट वीडियोस भी चाहिए इस टॉपिक के। पंद्रह क्वेश्चन हमने पहले कवर करवाए थे, पंद्रह क्वेश्चन सभी हो जाएंगे, थर्टी क्वेश्चन। इसी तरीके से यह सीरीज आपकी आगे चलती रहेगी ताकि analogy and similarity के एक भी क्वेश्चन आपको यहाँ पे ना छूटे। तो चलिए देखते हैं। कह रहा है 122 एंड 145 में रिलेशनशिप ढूंढो। 122 इसे हम कह सकते हैं क्या, तो 11 का स्क्वायर प्लस वन। जैसा कि हमने आपसे बोला था 122 देखिए तो सबसे पहले आप इसे स्क्वायर प्लस वन करके देख लो। एंड 145 इसे हम कह सकते हैं 12 का स्क्वायर प्लस वन। 226 इसे हम कह सकते हैं 15 का स्क्वायर प्लस वन। 11 के बाद 12 का स्क्वायर आया था तो यहाँ पे 15 के बाद 16 का स्क्वायर आना चाहिए, यानी 16 का square plus one, two fifty seven, option number three. तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहा है इसे अगर हम एक ब्रैकेट में कर देते हैं इस तरीके से, इस तरीके से आपका कह रहा है टू रेशियो फोर रेशियो आठ का रिलेशनशिप है टेन ट्वेंटी एंड फोर्टी से, तो थ्री सिक्स नाइन का किससे होगा या आप हमें बताओ। तो चलिए देखते हैं। कह रहा है टू फोर एट का रिलेशनशिप है टेन ट्वेंटी फोर्टी से, two multiply by five ten, four multiply by five twenty, eight multiply by five forty. Next यही चीज लगेगा तो थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव कितना होता है, तो फिफ्टीन, जो कि बस एक ऑप्शन है, तो यही हमारा हो जाएगा। आगे चेकआउट कर लेंगे। Six multiply by five thirty, nine multiply by five forty five, option number four. तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहा है कि फाइव का रिलेशनशिप है ट्वेंटी वन से, तो सेवन का रिलेशनशिप किससे होगा या आप हमें बताओ। चार ऑप्शन है twenty five, forty nine, forty three and thirty. तो चलिए देखते हैं फाइव एंड ट्वेंटी सिक्स में ट्वेंटी वन में रिलेशनशिप सबसे पहला क्या आता है, five multiply by four plus one equal to twenty one. तो सेवन मल्टीप्लाई बाई फोर अगर हम करते हैं तो ट्वेंटी एट होता है, and twenty eight plus one twenty nine जो कि आपके ऑप्शन में नहीं है, तो हम इसे कुछ और लिख सकते हैं। इसे हम लिख सकते हैं फाइव माइनस वन, तो seven multiply by seven minus one plus one करके देखते हैं, यानी seven multiply by six plus one, तो forty two plus one forty three, option number तीन। तो आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही वीडियोस के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Then bye and thanks for watching this video.